हमें बहुत मुश्किल होती थी, इसलिए हमें हमने मोदी जी से रिक्वेस्ट की थी ताकि हमारा स्कूल अच्छा बने और हमें डेस्क मिले। सो वो सबकी सुनते हैं, पूरे देश की सुनते हैं, इसलिए मेरी भी सुने, वो उन्होंने सुन ली।
जम्मू के kathua जिले के लोहाई मल्हार गांव की छोटी बच्ची सीरत नाज, जिसने एक viral video में अपने स्कूल के हालात की तरफ पीएम मोदी का ध्यान खींचते हुए मरम्मत करवाने का आग्रह किया था। आइए आज आपको सीरत से मिलवाते हैं और उसके स्कूल लिए चलते हैं। ये है नन्ही सीरत का स्कूल। सीरत ने कहा कि वो चाहती हैं कि जिस सरकारी हाई स्कूल में वो पढ़ती हैं उसको अपग्रेड करने के लिए प्रशासन जरूरी कदम उठाए। तीसरी क्लास में पढ़ने वाली नन्ही सीरत एक साधारण परिवार से आती हैं। उसके पिता परिवार में एकमात्र कमाने वाले हैं, जो कि एक दिहाड़ी मजदूर का काम करते हैं। लोहाई के इस सरकारी हाई स्कूल में दूर दराज के पहाड़ी गांव से करीब तीन सौ छात्र पढ़ने आते हैं। viral video में सीरत ने स्कूल में खराब बुनियादी ढांचे की ओर पीएम मोदी का ध्यान खींचा था और ये भी बताया था कि डेस्क ना होने के चलते छात्रों को गंदे फर्श पर बैठना पड़ता है और उन्हें खुले में शौच करना पड़ता है, क्योंकि शौचालय सिर्फ नाम का ही शौचालय है। viral video में नन्ही सीरत ने पीएम मोदी से अपने स्कूल पर ध्यान देने और स्कूल में नए कमरे बनवाने का आग्रह किया था। सीरत जिस स्कूल में पढ़ती हैं वो जम्मू के kathua जिले के मुख्यालय से एक सौ अस्सी किलोमीटर दूर है। सीरत से जब उस viral video के बारे में पूछा गया तो उसने क्या कहा, सुनिए।
सर हमारा स्कूल भी बहुत टूट गया था, देखो हमारा फर्श भी बहुत टूट गया और सीढ़ियाँ भी बहुत गंदी है, इसलिए हमारा स्कूल टूट गया। इसलिए हमने नए हमें हमने मोदी जी से रिक्वेस्ट की थी, इसलिए हमारा स्कूल ताकि नया बन सके और ताकि हम अच्छे से पढ़ाई कर सके और हम आई ए एस ऑफिसर बन सके। हमें बहुत मुश्किल होती थी, इसलिए हमें हमने मोदी जी से रिक्वेस्ट की थी ताकि हमारा स्कूल अच्छा बने और हमें डेस्क मिले। सो वो सबकी सुनते हैं, पूरे देश की सुनते हैं, इसलिए मेरी भी सुने, वो उन्होंने सुन ली।
सीरत की ये गुहार प्रशासन तक पहुंच ही गई और स्कूल की दयनीय दशा को ठीक करने के लिए शिक्षा विभाग के निर्देशक रवि शंकर शर्मा ने हाई स्कूल लोहाई का निरीक्षण किया। अधिकारी ने स्कूल में पहुंचकर स्कूल की इमारत का निरीक्षण किया और जल्द ही स्कूल की इमारत के काम को पूरा करने का आश्वासन दिया। अधिकारी ने कहा कि मौजूदा समय में स्कूल परिसर में बनाए जा रहे दो एडिशनल क्लासरूम्स को समय पर पूरा कर लिया जाएगा। अधिकारी ने मौजूदा समय में स्कूल में चल रहे विकास कार्य, जिनमें लाइब्रेरी और शौचालय बनाए जा रहे हैं, उनका भी निरीक्षण किया। निदेशक ने आश्वासन दिया कि जल्द स्कूल में बनाई गई इमारत का काम पूरा कर लिया जाएगा।
नन्ही सीरत चाहती हैं कि वो बड़ी होकर आई ए एस अधिकारी बने। ऐसी सोच के साथ सीरत अभी से ही कई बच्चों की प्रेरणा स्रोत बन चुकी हैं। टीवी नाइन नन्ही सीरत के उज्जवल भविष्य की कामना करता है।